मार्केट में आंवले का तेल मिलता है, पर उसमें केमिकल होते हैं। आज हम घर पर ही आंवले का प्योर तेल बनाएँगे। Hello guys, welcome to Arpita's kitchen. Arpita's kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे आंवले का तेल। 250 ग्राम हम आंवला लेंगे और इसे धो लेंगे। आंवले को हम इस तरह से काटेंगे और गुठलियाँ अलग कर लेंगे। अगर आप अपने बालों को डैंड्रफ फ्री करना चाहते हैं, मजबूत और सिल्की बनाना चाहते हैं, तो आप इस तरह से आंवले का तेल घर पर बनाकर बालों पर लगाइए। आंवले को मिक्सी ग्राइंडर में डालकर इस तरह से हम पीस लेंगे। इसमें हम पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। पानी की जगह हम तेल यूज़ करेंगे। अब हम इसमें आधा नारियल का तेल और आधा तिलों का तेल डालेंगे, यानी इसमें हम एक कटोरी तेल की डाल देंगे। इसको हम फिर से ग्राइंड कर लेंगे। इस तरह से हम इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। ये तेल हम आयरन की कढ़ाई में बनाएँगे। इसमें हमें साथ साथ आयरन का भी फ़ायदा मिलेगा। पिसे हुए आंवले हम कढ़ाई में डाल देंगे। इसको हम स्लो गैस पर धीरे धीरे पकाएँगे। बाकी बचा हुआ तेल भी हम इसमें डाल देंगे। अगर आप गर्मियों में तेल बनाना चाहते हैं तो आप नारियल का तेल यूज़ करें, और अगर सर्दी में बनाना चाहते हैं तो आप तिलों का तेल यूज़ करें। और अगर आप दोनों मौसम का इकट्ठा बनाना चाहते हैं तो आधा नारियल का तेल लें और आधा तिलों का तेल लें। इसमें हम सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से हम इसको पकाते जाएँगे ताकि नारियल के तेल में आंवले के सारे गुण इसमें आ जाएं। जैसे जैसे आंवला पकेगा इसका कलर चेंज हो जाएगा। यह ब्राउन कलर का हो चुका है। इसे पकाते हुए हमें 20 से 25 मिनट हो चुके हैं। आजकल उम्र से पहले ही बाल सफ़ेद होने की समस्या बहुत ज़्यादा है। यह तेल आपके बालों को सफ़ेद होने से बचाएगा, बालों को काला करेगा और घना भी करेगा। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। आठ दस घंटे के लिए इसको ऐसे ही रख दें। अब कोई भी कॉटन का पतला कपड़ा ले लें और इसे छान लें। इसी तरह से हम सारा तेल निकाल लेंगे। बच्चों से लेके बुजुर्ग तक इस तेल को लगा सकते हैं।
तो ये आंवले के गुणों से भरपूर तेल बन चुका है। अब इस तेल को हम कांच की शीशी में डाल देंगे। आंवले का तेल लगाने से बाल स्मूथ और सिल्की बनेंगे। तो कैसी लगी आप सबको हमारी ये रेमेडी, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारी आज की टिप है, ग्रेवी के लिए हमेशा पके हुए टमाटर ही यूज़ करें, इससे कलर अच्छा आएगा। हमारी और वीडियोस देखें और साथ ही राइट साइड चैनल आइकॉन को क्लिक करके हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें।